Red Mercury इन दिनों इसका डिमांड लगातार बढ़ते ही जा रही है। सोशल मीडिया से लेकर कबाड़ी वालों के पास इसका जो डिमांड है और इसका जो परचेस करने का जो हुर है बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। और आखिर ये Red Mercury के पीछे असल कारण क्या है, इसके पीछे जो असली फैक्ट है आज के इस वीडियो में आपको क्लियर करूंगा। और ये जो red Mercury है ये क्यों इस्तेमाल किया जाता था और अभी इसका जो इतना ज़्यादा डिमांड क्यों बढ़ गई है, इसके पीछे जो भी कारण रहा होगा सभी का जो डिटेल्स जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो।
तो दोस्तों सबसे पहले मेरे पास जो घटना हुआ है इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स में बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आखिर ये Red Mercury क्या है जो कि आपको फ़ोटो में दिख रहा होगा। तो कुछ दिन पहले मेरा एक फ्रेंड मेरे को इस फ़ोटो को भेजा और कॉल करके बताया कि अगर तेरे पास ये चीज़ होगा तो मुझे दे दे, तेरे को जितना पैसे की ज़रूरत होगी वो दे देंगे। और इसके पीछे क्या कारण मुझे नहीं बताया, लेकिन जब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा रिसर्च किया, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे वो यूट्यूब वीडियोस देख के हो, चाहे वो आर्टिकल पढ़ के हो, तो जब मेरे को इसके बारे में पूरे डिटेल्स में जानकारी मिली तो मुझे लगा कि ये जो अभी अफवाह फैल रही है वो सारे के सारे गलत है। और इसके पीछे जो भी लोगों का हाथ है, दो तीन लोगों के साथ और ज़्यादातर मतलब चार पांच लोगों के साथ fraud भी हो चुका है दो चार लाख का, और उसके बाद वो जेल भी जा चुका है जिसने fraud किया है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये जो Red Mercury आप देख रहे होंगे ये असल में एक वाल्व है जो कि पुराने दिनों में जो रेडियो होता था उसके अंदर यूज़ किया करते थे। और क्यों इस्तेमाल करते थे मैं आपको बता देता हूँ कि इन दिनों साउंड या किसी भी चीज़ को एम्पलीफाई करने के लिए ट्रांजिस्टर यूज़ किया जाता है, लेकिन उन दिनों की मतलब पिछले दिनों की बात करें कि ये जो मरकरी है यानी कि ये जो वाल्व है ये यूज़ किया जाता था एम्पलीफाई के लिए रेडियो के अंदर, ताकि हमारे जो साउंड है वो ज़्यादा सुनने को मिले। तो बस इतना जो काम है इतना ही है। लेकिन इसका जो मार्केट का प्राइस है, अभी जो अफवाह फैल रही है कि किसी ने बताया है कि सात लाख रुपीज़ एक का, छः लाख रुपीज़ एक का, एक लाख रुपीज़ एक का, ये जो Red Mercury है गाइस, इसके पीछे जो मेन मुद्दा है कि इस किसी ने अफवाह फैला दी कि अगर आपके पास Red Mercury होगा तो आप इसके ज़रिए बहुत ही खतरनाक परमाणु जो हथियार है बना सकते हो। हालांकि इसके पीछे कोई भी वैज्ञानिक या किसी इंजीनियर ने ये क्लियर नहीं किया है कि असल में ये सब मरकरी के ज़रिए किसी भी परमाणु हथियार तैयार किया जा सकता है या नहीं, लेकिन मार्केट में इसके ऊपर बहुत सारे दावे किया जा रहा है जो कि इसमें से एक है। तो इस Red Mercury को लेकर बाईस लाख रुपीज़ का धोखाधड़ी भी हो चुका है। किसी ने दावा किया था कि मेरे पास एक Red Mercury है और आपको अगर इसको लेना है तो आपको बाईस लाख रुपीज़ देना होगा। तो किसी ने इसके लिए 22 लाख रुपीस भी पेमेंट भी कर दिया था। उसके बाद जब देखा कि इसने धोखाधड़ी किया तो धोखाधड़ी के बाद उसने पुलिस में कंप्लेंट की, उसके बाद पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया, उसके बाद उसमें जेल में डाल दिया। तो इस red Mercury को लेकर जो एक्सपर्ट ने कुछ चीज़ें आपको बताया है, मैं आपको बता देता हूँ, अगर किसी ने नहीं सुना है तो आपको पता चल जाएगा कि टीवी एक्सपर्ट हरमीत सिंह जी ने बताया कि अगर इसका प्राइस वाकई में इतना ज़्यादा होता तो जो पुराने कंपनी थे इस रेडियो को बनाने वाले थे तो वो कंपनी बंद नहीं होते, क्योंकि अगर एक एक बेच देता तो आपको एक बेचने के बाद ही वो 10 लाख 20 लाख या 1 करोड़ रुपीस मिल जाता, लेकिन ये नहीं हुआ, वो सारे के सारे कंपनी बंद पड़ा हुआ है। पिछले कुछ महीनों से इसके ऊपर जो भी अफवाह फैल रही है वो सारे के सारे गलत है और इसको लेकर पुलिस का जो चेतावनी आप लोगों के सामने रखा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ताकि आप लोगों के साथ कुछ भी धोखाधड़ी ना हो। इसके ऊपर हैदराबाद के एसीपी के बी एम प्रसाद जी ने बताया कि इसको लेकर कोई भी रिपोर्ट अब तक किसी ने फाइल नहीं किया है और लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा है कि किसी के साथ इस तरह का और भी जो धोखाधड़ी ना हो, और अगर इसके ऊपर कोई भी मामला सामने आता है तो इसके ऊपर तुरंत कार्रवाई की जाएगी। इसी तरह मुजफ्फरनगर की एसीपी श्री सतपाल अंतिम जी ने कहा है, कुछ लोग पुराने टीवी, रेडियो और टेलीविजन को तलाश रहा है, लेकिन ये एक तरह का फ्रॉड हो सकता है। तो इस तरह का जो सोशल मीडिया पे जो विज्ञापन चल रहा है तो इसको लेकर सतर्क रहने के लिए कहा है। और अगर आपको कहीं पे भी इसके ऊपर लेके कि इतने पैसे में अगर आपको मेरे को दे दोगे तो आपको इतना पैसा दोगे, एक एक पीस का आपको 1 लाख दिया जाएगा, अगर इस तरह का कोई भी आपको विज्ञापन देखे, चाहे सोशल मीडिया पे हो, चाहे यूट्यूब पे हो, चाहे कहीं पे हो, तो आप इसको रिपोर्ट कर सकते हो, ऑनलाइन भी रिपोर्ट कर सकते हो। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज के इस वीडियो में I think guys आपको पता चल गया होगा कि ये जो red Mercury यानी कि ये जो बल्ब है, ये बल्ब किस लिए यूज़ करता था और अभी जो अफवाह फैल रहा है सोशल मीडिया पर ये किस लिए फैल रहा है और इसके पीछे मेन कारण क्या है। तो ये था गाइस असली फैक्ट इस ओल्ड टीवी का red Mercury के पीछे। तो अगर वीडियो जानकारी से भरपूर लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो के कम से कम शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों के साथ कोई भी धोखाधड़ी या फ्रॉड ना हो। तो thank you guys, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.